हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे हम जो Psychology का हमने टॉपिक खत्म करा था अधिगम वक्र लास्ट क्लास में, आज हम बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर के बारे में, यानी कि इंटेलिजेंस यानी कि बुद्धि के बारे में। तो इससे रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। आज हम बेसिक स्टार्ट करेंगे कि बुद्धि यानी कि इंटेलिजेंस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे और किस-किस प्रकार के यहाँ पर लोगों ने अपने योगदान दिया था। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, इंटेलिजेंस यानी कि बुद्धि पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि बुद्धि के आके कितनी परिभाषाएं दी गई हैं और बुद्धि का मतलब होता क्या है। तो देखो, शाब्दिक अर्थ में बताता हूं, फिर मैं आपको एकदम सरल भाषा में बताऊंगा। तो बुद्धि एक अमूर्त वस्तु है, बिल्कुल सही बात है। ना ही बुद्धि का जो अंदर ज्ञान होता है, बुद्धि के अंदर बुद्धि क्या है क्या नहीं है, किसी को अब तक आज तक समझ में नहीं आया। तो बुद्धि क्या मानेंगे हम, एक अमूर्त वस्तु है जिसके विषय में लोग अक्सर ज्ञान, समझ अथवा योग्यता का प्रयोग करते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, सारे के सारे शब्द बुद्धि के अर्थ नहीं, इसके पर्यायवाची शब्द है। अगर आप बोलो कि बुद्धि हमारी ज्ञान है, बुद्धि हमारी समझ है, बुद्धि हमारी योग्यता है, तो वो सारे के सारे क्या है, उसी के एक दूसरे रूप है। जैसे बादल को अलग-अलग रूप में अलग-अलग कुछ कहते हैं, वैसे ही आपकी बुद्धि के सारे के सारे पर्यायवाची शब्द हैं, लेकिन बुद्धि का ये पूरे का कोई अर्थ नहीं निकालते हैं। तो इसी अनुसार बुद्धि को अनेक परिभाषाएं दी गई है, किंतु बुद्धि की जो सबसे मान्य व व्यापक परिभाषा दी है वो आपके डी वेस्लर, इनका नाम है वेस्लर ने प्रस्तुत करी है, जो कि अधिकतर आपको ऑप्शन में देखने को मिल जाएगा डी वेस्लर करके। ओके, तो ध्यान रखिएगा किसके द्वारा दी गई है, डी वेस्लर ने प्रस्तुत की है। काफी परिभाषाएं दी हैं, लेकिन सबसे अच्छी जो परिभाषा मानी जाती है, व्यापक और मान्य परिभाषा मानी जाती है, वो डी वेस्लर की मानी जाती है। तो वेस्लर के अनुसार इस परिभाषा के में क्या बोला था, तो उन्होंने ये कहा था कि उद्देश्यपूर्ण ढंग से कार्य करने, तार्किक ढंग से चिंतन करने एवं प्रभावशाली ढंग से क्रिया करने की क्षमता को ही बुद्धि कहा जाता है। मतलब आप किसी कार्य को कर रहे हो, उसके पीछे उस कार्य को करने का कुछ उद्देश्य तो होना चाहिए, या फालतू में करे जा रहे हो। दूसरा उन्होंने कहा कि किसी कार्य को करने से पहले जो सोचते हो वो कैसा होना चाहिए, चिंतन जो करते हो तार्किक होना चाहिए, मतलब उसके विषय में होना चाहिए, उससे अलग हटकर नहीं होना चाहिए, तर्क वितर्क करके उस कार्य को करना चाहिए। और उसी के साथ साथ में प्रभावशाली ढंग से, यानी कि आप उस कार्य को करते रहोगे उसमें प्रभावशाली ढंग से क्रिया करने की क्षमता भी आपके अंदर होनी चाहिए, उसी को हम क्या कहते हैं, बुद्धि कहते हैं। अब जैसे हम Psychology पढ़ रहे हैं तो उसका आप उद्देश्य क्या है, सीटेट पास करना ही है ना। आप उसके बारे में सोचते हो, चिंतन मनन करते हो और फिर उसको एप्लीकेबल करते हो, प्रभावशाली ढंग से कार्य करने की आप क्षमता अपने अंदर विकसित करते हो, तो इसी को कहा जाता है आपका बुद्धि कहा जाता है। तो कितना साइंटिफिक इन्होंने आपका परिभाषा दी थी। इन्हीं की परिभाषा के अनुसार परिभाषा देने के बाद इनकी परिभाषा के कुछ तत्व निकाले गए। क्या तत्व निकाले गए, एक बार उनके बारे में बात करते हैं।
तो बुद्धि के विषय में दी गई परिभाषाओं के आधार पर निम्नलिखित निष्कर्ष निकाले गए। क्या निकाले गए थे? तो बुद्धि एक मानसिक योग्यता है, बिल्कुल सही बात है। बुद्धि क्या आपके माइंड में है, मानसिक है, ना कि ये शारीरिक है और ना ही किसी और तरीके से वातावरणीय है। तो कैसी आपकी बुद्धि एक मानसिक योग्यता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट है आपका, प्रत्येक व्यक्ति की बुद्धि दूसरों से अलग होती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति की क्या होगी, ये दूसरों से अलग होगी बुद्धि। कई आपने देखा होगा एक व्यक्ति किसी कार्य को आसानी से सीख लेता है, जल्दी से सीख लेता है, और दूसरा व्यक्ति उस कार्य को धीरे से सीखता है और लेट से सीखता है। क्यों? क्योंकि दोनों की बुद्धि में क्या होता है, डिफरेंस होता है, दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं, अलग होते हैं, इसलिए आपके क्या होते हैं, ऐसा देखने को आपको मिलता है। तीसरा है, एक ही व्यक्ति की बुद्धि अलग-अलग समय और अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग होती है। बिल्कुल सही बात है। आपकी एक व्यक्ति है, जैसे कि मान लो एक व्यक्ति है, खेल में वो काफ़ी अच्छा है, विराट कोहली का एग्जाम्पल मान लो कि विराट कोहली क्रिकेट में बैटिंग करने में काफ़ी अच्छा है, काफ़ी नाम जाना है, लोगों को पता है, तो लेकिन वो हर ही खेल में हर एक आपने देखा होगा सेंचुरी नहीं मार सकता। मतलब हर एक व्यक्ति की बुद्धि अलग-अलग समय पर और परिस्थितियों में अलग-अलग होती है। एक मैच में वो सेंचुरी मारता है तो एक मैच में वो जीरो में आउट हो जाता है। मतलब अगर वो खेल में अच्छा है तो हमेशा ही अच्छा रहेगा, ये ज़रूरी नहीं है। इसलिए इसको कहा जाता है कि अलग हर व्यक्ति की बुद्धि क्या होती है, अलग-अलग समय पर अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग होती है। नेक्स्ट है आपका, बुद्धि को ज्ञान और अथवा स्मृति समझना गलत है। बिल्कुल सही बात है कि अगर आप बुद्धि को ज्ञान और स्मृति समझ रहे हो तो वो बिल्कुल आपकी गलत है। फॉर एग्जाम्पल, आपके घर पर एक न्यूज़पेपर आता है, न्यूज़पेपर में कुछ आपकी इन्फॉर्मेशन दी गई है, जिसमें आपके घर में किसी ने आप इन्फॉर्मेशन वो कलेक्ट कर ली, मतलब उस न्यूज़पेपर को पढ़ लिया और आपसे पूछा कि आज देश में या आपके दिल्ली में क्या हुआ है, और आप वहां से चले गए, गए, आप अपने इंस्टीट्यूट चले गए, आप अपनी जॉब पे चले गए, आपने अखबार को नहीं पढ़ा, तो आप उस नॉलेज से क्या हो गए, अनजान हो गए। लेकिन आपके घर वालों ने पढ़ा था, आपसे पूछा, आपको नहीं पता। क्यों? क्योंकि आपने अखबार नहीं पढ़ा था। अगर आप अखबार पढ़ते तो आपको भी उस चीज़ की नॉलेज होती, आपको भी उस चीज़ को ज्ञात होता। तो इसलिए कहा जाता है कि बुद्धि को ज्ञान अथवा स्मृति समझना क्या है, आपकी गलतफहमी है। ओके, जिस चीज़ का जो आपका करोगे पढ़ोगे उस चीज़ का ज्ञान आपको पास होगा ही होगा। जैसे कि न्यूज़पेपर का मैंने आपको उदाहरण दिया। नेक्स्ट है आपका, बुद्धि पर जाति, धर्म, क्षेत्र और लिंग का प्रभाव नहीं पड़ता है। चाहे मेल हो, फीमेल हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी हो आपका, या कोई भी आपका किसी भी प्रकार का हो, सबकी बुद्धि समान है आपकी। अलग-अलग ये नहीं कह सकते कि एक को कम दिए एक को ज़्यादा दिए, बस उसकी जो योग्यता है यूज़ करने की वो सबकी भिन्न-भिन्न है। ओके, नेक्स्ट है आपकी बुद्धि पर वातावरण का प्रभाव पड़ता है, बल्कि बुद्धि लाब्धि पर वातावरण का प्रभाव नहीं पड़ता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बुद्धि पर आपके वातावरण का प्रभाव पड़ता है। आपने देखा होगा आपके आसपास का जो वातावरण होगा जिस प्रकार का होगा उसी प्रकार का आप आगे बढ़ने की कोशिश करोगे। आपने देखा अगर आपके सोसाइटी में अधिकतर आपके जो लोग होंगे अधिकतर वो फौजी वगैरह नेवी वगैरह में होंगे, तो अधिकतर आपकी गली में अधिकतर ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्ति नेवी वगैरह फौजी में होंगे। अगर आपकी गली या आपकी सोसाइटी में अधिकतर डॉक्टर इंजीनियर वगैरह होंगे तो आप में अधिकतर भी डॉक्टर इंजीनियर ही देखने को मिलेंगे। क्यों? क्योंकि आपके वातावरण का आपके आसपास का उस पर प्रभाव पड़ता है। लेकिन बुद्धि लाब्धि पर यानी कि जो आपकी आईक्यू होती है, आईक्यू स्टेजेस होती है, आईक्यू जो आपका मेजर किया जाता है उस पर आपका वातावरण का प्रभाव नहीं पड़ता है। अब ये वातावरण क्या है तो ध्यान रखिएगा, चाहे आपकी वो प्राकृतिक हो किसी भी रूप से, वो आपका वातावरण कहलाता है जो आपका आसपास का इन्वायरमेंट होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये आपका। तो वो कुछ पॉइंट्स थे आपके आने वाले, यानी कि जो बुद्धि होती है वो किस प्रकार से परिभाषित करी गई है। अब बात कर लेते हैं कि इसके इंपॉर्टेंट हम कौन-कौन से थ्योरीज पढ़ेंगे इसके अंदर। तो बुद्धि के जो सिद्धांत के अनुसार है हम आठ इंपॉर्टेंट थ्योरीज पढ़ेंगे। कौन-कौन सी? पहले पढ़ेंगे हम एकल तत्व का सिद्धांत जो कि किसके द्वारा दिया गया था, बिनेट एंड रोज के द्वारा दिया गया था। दूसरा पढ़ेंगे हम बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत जो कि स्पेयरमैन ने दिया था। तीसरा पढ़ेंगे हम बुद्धि का त्रिकारक सिद्धांत, ये भी आपका स्पेयरमैन ने करा था जब क्रिटिसाइज करा था, जब इन्होंने ये तीसरा थ्योरी दी थी। नेक्स्ट है आपका बुद्धि का त्रिस्तरीय सिद्धांत। ध्यान रखिएगा त्रिकारक और त्रिस्तरीय दोनों अलग अलग है। जब मैं आपको करवाऊंगा तो इनके इंग्लिश में भी नाम बताऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा आप उसका, जो कि किसने दिया था, रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने दिया था। पांचवा है आपका बुद्धि का बहुतत्व का सिद्धांत, ये आपका थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट है आपका बहुबुद्धि का सिद्धांत, ये आपका एच गार्डनर के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट है आपका बुद्धि का संरचनात्मक सिद्धांत जो कि जेपी गिलफोर्ड ने दिया था। और नेक्स्ट है आपका बहुकारक का सिद्धांत जो कि आपका थर्स्टन के द्वारा दिया गया था। ये इंपॉर्टेंट थ्योरीज है आपकी आठ जो कि इस चैप्टर में आपको मैं इंक्लूड करके सारी की सारी पढ़ाऊंगा। आज जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपकी थ्योरीज कौन सी पढ़ेंगे और वो किसने दिया है यहीं तक पढ़ेंगे, क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि ये वाली थ्योरीज किस व्यक्ति ने दिया है, किस साइकोलॉजिस्ट ने दी है। तो यहाँ से इन नामों को ध्यान रखिएगा कि किसने के द्वारा कौन सी थ्योरी दी गई है। डायरेक्टली एक नंबर का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट थ्योरी हम इस चैप्टर के अंदर इंक्लूड करते हुए धीरे धीरे मैं आपको ये सारी चीज़ें कंप्लीट करा दूंगा। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट आज आपको बताना था कि इंटेलिजेंस क्या है, बुद्धि क्या है और उसके अंदर हम क्या क्या पढ़ेंगे। यही छोटा सा चैप्टर था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने चैनल को अब तक Subscribe नहीं करा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए, उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।